हेलो दोस्तों, welcome to crazy study IQ. मैं आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर के आ गया हूँ भारतीय संविधान यानी राज्य व्यवस्था के most important top 25 MCQ multiple choice जो है क्वेश्चन लेकर के आ गया हूँ, जो परीक्षाओं में बार बार पूछे गए हैं, रिपीट हुए हैं, जो कि होने वाले exam railway group D, RPF, UP police, UP TT, SSC, SSC GD और अन्य सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन के बटन को जरूर दबाएं ताकि आपको जो है अगले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, जम्मू एवं कश्मीर के मुख्यमंत्री की कार्य अवधि होती है, यानी जम्मू कश्मीर के जो मुख्यमंत्री होते हैं उनकी जो कार्य अवधि होती है वो कितने वर्षों की होती है? तो छह वर्षों की। कितने वर्षों की होती है? छह वर्षों की। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। वैसे जो मुख्यमंत्री का जो कार्यकाल होता है वो पांच वर्षों का होता है। कितना होता है? पांच वर्षों का होता है। मगर जम्मू कश्मीर के जो मुख्यमंत्री होते हैं उनकी कार्य अवधि जो है छह वर्षों की होती है। संविधान में जो है मंत्रियों की अवकाश, आयु, शिक्षा संबंधी योग्यता और कार्यकाल जो है निश्चित नहीं किया गया है, लेकिन जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री की कार्यकाल छह वर्षों की होती है। आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर दो है, योजना आयोग के अध्यक्ष के रूप में कौन काम करता है? तो कौन काम करता है योजना आयोग के अध्यक्ष के रूप में? प्रधानमंत्री। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर तीन है, प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष जी we Mavalankar थे। इसका राइट आंसर जो है बी हो जाएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, कई बार परीक्षाओं में रिपीट हुआ है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर चार है, यदि पंचायत भंग होती है तो कितनी अवधि के अंदर निर्वाचन होंगे? तो यदि पंचायत भंग होती है तो कितनी अवधि के अंदर जो है निर्वाचन होंगे? तो छह माह के अंदर निर्वाचन होंगे। इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर पांच है, भारतीय राष्ट्रपति के रिक्त पदों को भर दिया जाना चाहिए। भारतीय राष्ट्रपति के रिक्त पदों के जो है छह माह के अंदर जो है भर दिया जाना चाहिए। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर छह है, वर्तमान समय में भारतीय संविधान के अंतर्गत संपत्ति का अधिकार है एक। तो वर्तमान समय भारतीय संविधान के अंतर्गत संपत्ति का अधिकार है एक वैधानिक अधिकार। क्या है? वैधानिक अधिकार है। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है? तो विदेशी नागरिकों को जो है कौन सा अधिकार प्राप्त नहीं है? तो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार। क्या प्राप्त नहीं है? अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार। तो इसका राइट आंसर जो है बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर आठ है, संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत है। तो संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार जो है भारत जो है वो राज्यों का यूनियन है। क्या है? राज्यों का यूनियन। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये भी प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार परीक्षाओं में रिपीट हुआ है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर नौ है, भारत में शून्यकाल में संसद में हस्तक्षेप की प्रथा का प्रारंभ कब हुआ? तो शून्यकाल में जो है संसद में हस्तक्षेप की प्रथा का प्रारंभ जो हुआ था वो कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। इसका राइट आंसर जो है डी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर दस है, भारत में वित्तीय आपातकाल की घोषणा आज तक कितनी बार की गई है? तो भारत में वित्तीय आपातकाल की घोषणा जो की गई है अब तक कितनी बार की गई है? तो कभी नहीं, कभी नहीं की गई है। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका से नहीं है? तो कौन सा शब्द जो है वो संविधान की उद्देशिका से नहीं है? तो लोक कल्याण नहीं है। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर बारह है, संविधान की अनुसूची छह इसमें से किस राज्य में लागू नहीं होती है? तो संविधान की अनुसूची छह जो है किस राज्य में लागू नहीं होती है? तो मणिपुर राज्य में लागू नहीं होती है। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन देख की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर तेरह है, लिखित संविधान की अवधारणा ने सर्वप्रथम कहाँ जन्म लिया? तो लिखित संविधान की जो अवधारणा थी सबसे पहले जो लिखित संविधान कहाँ बना था? संयुक्त राज्य अमेरिका। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, कई बार परीक्षा में रिपीट हुआ है, आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम किस राज्य में विकसित हुई? तो संसदीय शासन प्रणाली जो है सर्वप्रथम ब्रिटेन में जो है विकसित हुई थी। इसका राइट आंसर जो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, संसदीय शासन में वास्तविक या कार्यपालिका शक्ति किसके पास होती है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, वास्तविक या कार्यपालिका शक्ति जो है किसके पास होती है? तो प्रधानमंत्री के पास होती है। किसके पास? प्रधानमंत्री। इसका राइट आंसर जो है बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, भारतीय संविधान के आठवें अनुच्छेद में कौन सी भाषा वर्ष 2003 में जोड़ी गई थी? तो आठवें अनुच्छेद में जो कौन सी भाषा जो है 2003 में जोड़ी गई थी? संथाली भाषा जोड़ी गई थी। तो इसका राइट आंसर जो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आप लोग याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित होती है? तो लोकसभा में जो राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित है? जनसंख्या के आधार पर। किसके आधार पर? जनसंख्या के आधार पर होती है। तो राइट आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर एटीन है, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इसमें से कौन सा सर्वोच्च है? तो, तो कौन सा जो है सर्वोच्च है राजनीतिक व्यवस्था में? संविधान। संविधान जो है सर्वोच्च है। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, वित्त बिल के लिए किसकी पूर्व स्वीकृति आवश्यक है? तो वित्त बिल के लिए जो है किसकी स्वीकृति आवश्यक है? तो भारत के राष्ट्रपति की स्वीकृति आवश्यक है। इसका राइट आंसर जो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर बीस है, योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो कब हुई थी योजना आयोग की स्थापना? तो पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को हुई थी। इसका राइट आंसर जो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में है? तो कौन सा विषय जो है समवर्ती सूची में है? तो शिक्षा, शिक्षा जो कि समवर्ती सूची में है, तो इसका राइट आंसर जो है बी हो जाएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है ये। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम महिला मुख्यमंत्री हुई थी? तो काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, भारत के किस राज्य में सबसे पहले महिला मुख्यमंत्री बनी थी? तो उत्तर प्रदेश राज्य में बनी थी। और सुचेता कृपलानी जो कि उत्तर प्रदेश राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री है, जो कि उन्नीस सौ तिरसठ से सड़सठ तक जो है बनी थी। ठीक है, तो आप इसे याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, भारत के संविधान कब लागू हुआ था? तो भारत में जो है संविधान कब लागू हुआ था? तो 26 जनवरी 1950 को जो है संविधान लागू हुआ था। इसका राइट आंसर जो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, भारत का विभाजन किस तिथि से प्रभाव में आया था? तो भारत का विभाजन जो है किस तिथि से जो है प्रभाव में आया था? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से जो है प्रभाव प्रभाव में आया था। इसका राइट आंसर जो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, भारत एक संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य बना। भारत जो एक संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य बना था, कब बना था? तो 26 जनवरी 1950 को जो है गणराज्य बना। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये जो प्रश्न है ये आपके लिए है। प्रश्न है, विश्व में लिखित संविधान किस देश का सबसे विस्तृत है? यानी विश्व में जो लिखित संविधान है वो किस देश का जो है सबसे विस्तार पूर्वक है? चीन का है, अमेरिका का है, जापान का है या फिर भारत का है? दोस्तों इसका राइट आंसर जो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जो प्लीज जरूर बताइएगा। तो दोस्तों ये है भारतीय संविधान की परीक्षाओं में बार बार पूछे जाने वाले टॉप पच्चीस प्रश्न, जो कि होने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जो है प्लीज एक लाइक जरूर कीजिएगा और ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो पाने के लिए जो है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन के बटन को जरूर दबाएं ताकि आपको अगले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए दोस्तों, thanks for watching, see you next video.